हेलो दोस्तों, मैं युग एक बार फिर से एक नई वीडियो के साथ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि क्रेन कितने टाइप की होती है और साथ ही उनके कुछ एग्जाम्पल्स। सो, अगर आप किसी कंस्ट्रक्शन साइट या किसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में जॉब करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल हो सकती है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि Cranes का यूज़ किसी भी लोड को लिफ्ट या लोड को एक जगह से दूसरे जगह सेफली शिफ्ट करने के लिए किया जाता है। Cranes का use mostly construction site, manufacturing unit, workshop या ऐसी तमाम तरह की जगहों में किया जाता है जहां हैवी लोड को हैंडल करने की ज़रूरत होती है। Cranes को मेनली दो ग्रुप में डिवाइड किया जाता है। First one is mobile crane and second one is stationary crane. आइए सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि मोबाइल Cranes क्या होती हैं। जैसा कि नाम से ही क्लियर हो रहा है कि ऐसी Cranes जिनको हम एक जगह से दूसरी जगह काम करने के लिए बहुत ईजिली ले जा सकते हैं, जो कि एक टायर माउंटेड क्रेन भी हो सकती है या एक क्रॉलर भी हो सकता है। जबकि स्टेशनरी Cranes की कैटेगरी में ऐसी Cranes को रखा जाता है जो कि एक जगह पे फिक्स होती हैं, जिनको एक जगह से दूसरी जगह किसी भी लोड की लिफ्टिंग या शिफ्टिंग करने के लिए इमीडिएटली नहीं ले जाया जा सकता है। आइए डिस्कस करते हैं कि किन किन Cranes को मोबाइल एंड स्टेशनरी Cranes की कैटेगरी में रखा जाता है। truck mounted Crane, जो कि एक मोबाइल टाइप की क्रेन होती है, जैसा कि आप इमेज में क्लियरली देख रहे हैं, जिसमें क्रेन को एक ट्रक के ऊपर माउंट किया गया है, जिससे आप इस क्रेन को एक जगह से दूसरी जगह बहुत ईजिली ले जा सकते हैं। Crwaler cranes भी एक पोर्टेबल क्रेन की कैटेगरी में आते हैं। ऐसी Cranes को क्रॉलर के ऊपर फिक्स किया जाता है, इसीलिए इनको क्रॉलर क्रेन बोला जाता है, जिनका यूज़ हैवी लोड को लिफ्ट करने के लिए किया जाता है। Crwaler cranes 360 डिग्री में रोटेट करके भी लोड को बहुत ईजिली हैंडल कर सकते हैं। फिर आते हैं अल टेरेन Cranes, जो कि four wheel drive system crane होती है, यानी आप एक ही स्टीयरिंग से क्रेन के चारों व्हील्स को कंट्रोल कर सकते हैं। अल टेरेन क्रेन में एक टेलीस्कोपिक बूम होता है जो हाइड्रोलिक पावर से ऑपरेट किया जाता है। तो दोस्तों, ये हुए कुछ ऐसे Portable Cranes की टाइप जो कि इंडस्ट्रीज़ में सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। आइए अब बात करते हैं कि स्टेशनरी टाइप की क्रेन में किन किन Cranes को रखा गया है। सबसे पहला है Tower crane. Tower cranes को मोस्टली हाई राइज बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन साइट में यूज़ किया जाता है। Tower cranes में मेनली दो पार्ट होते हैं, पहला है वर्टिकल पार्ट और दूसरा है हॉरिजॉन्टल पार्ट। क्रेन के वर्टिकल पार्ट के बेस को ग्राउंड में कंक्रीट के साथ फिक्स कर दिया जाता है और क्रेन के हॉरिजॉन्टल पार्ट में एक बूम होता है जो कि लोड को कन्वे करता है।
क्रेन के बूम की बैक साइड में काउंटर वेट को फिक्स किया जाता है, जो कि क्रेन के लोड को प्रॉपर बैलेंस करके रखता है। उसके बाद आते हैं electric overhead travelling crane, in short EOT, या जिनको हम आसान शब्दों में ओवरहेड Cranes बोलते हैं। इन तरह की Cranes को commonly manufacturing unit, maintenance unit या ऐसी वर्कशॉप्स में किया जाता है जहां हैवी लोड की लिफ्टिंग होती है। स्टेशनरी Cranes का नेक्स्ट एग्जांपल है रेल रोड क्रेन, जिसको मोस्टली रेलवे के मेंटेनेंस सेक्शन, गुड्स को हैंडल करने के लिए और ट्रेन के एक्सीडेंट में जो रेस्क्यू ऑपरेशंस होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा किया जाता है। फिर आते हैं फ्लोटिंग Cranes. जैसा कि आप इमेज में क्लियरली देख रहे हैं, फ्लोटिंग क्रेन का यूज़ ओशियन में लोड की लिफ्टिंग करने के लिए फिक्स किया गया है। ऐसी Cranes को शिप यार्ड में यूज़ किया जाता है। फ्लोटिंग Cranes को शिप के ऊपर ही माउंट किया जाता है। सो अगर आपको किसी पानी वाली जगह में लोड की लिफ्टिंग या शिफ्टिंग करनी हो तो आपको ऐसी जगह फ्लोटिंग Cranes को यूज़ करना पड़ेगा। नेक्स्ट है गैंट्री Cranes, जिनको एक रेल के ऊपर फिक्स किया जाता है, जिनका यूज़ किसी भी लोड को कैरी करके एक फिक्स्ड डिस्टेंस तक लोड को एक जगह से दूसरे जगह कन्वे या लिफ्टिंग करने के लिए किया जाता है। दोस्तों आइए कुछ और हैवी कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट को डिस्कस करते हैं जो कि क्रेन की कैटेगरी में तो नहीं आती हैं, बट इनका भी यूज़ इंडस्ट्रीज़ में लोड को हैंडल करने के लिए बहुत ज़्यादा किया जाता है। लाइक लोडर, जिसका यूज़ कंस्ट्रक्शन साइट में मटेरियल लाइक मिट्टी, पत्थर, सैंड को एक जगह से उठा करके दूसरी जगह शिफ्ट करना होता है। Loaders को माइंस में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। Loaders का शावल जितना बड़ा होगा वो उतना ज़्यादा वॉल्यूम तक मटेरियल को लिफ्ट कर सकता है। नेक्स्ट इज Excavators, जिसमें bucket, boom and arm main part होते हैं, जिनकी हेल्प से डिगिंग ऑपरेशन किए जाते हैं। Excavators 360 डिग्री में भी फ्रीली रोटेट करके अपने जॉब को बहुत ईजिली परफॉर्म कर सकते हैं। forklifts, forklift का यूज शॉर्ट डिस्टेंस में लोड को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए किया जाता है। forklifts कई लोड लिफ्टिंग कैपेसिटी में आते हैं, जो कि एक से लेकर के आठ टन तक के वेट को सेफली हैंडल कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी, और अगर ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी हो तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को Subscribe करके वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए। Thank you for watching.